दोस्तों, जो इंसान चल नहीं सकता, नसों में दर्द है, ऐठन की समस्या हो गई है, नसों में ब्लॉकेज हो गई है या फिर नसों में खिंचाव है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, नसें कमजोर हो गई हैं, बार बार नस दबने की समस्या होती है, Nerve pain की प्रॉब्लम है, तो वीडियो ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आसान सा घरेलू उपाय बताया गया है, कुछ डाइट के बारे में बताया गया है, जिसका प्रयोग करके आप नसों से संबंधित सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हो। नसों का कमजोर होना, शरीर की किसी भी नसों में ब्लॉकेज होने की प्रॉब्लम होना आज के समय में नॉर्मल हो गई है। अगर इसके पीछे के कारणों की बात करें तो उम्र के हिसाब से फ्लेक्सिबिलिटी में कम होना और अच्छी डाइट ना लेना और डेली रूटीन में सही ना होना होता है। यानी कि आप हेल्दी डाइट ले रहे हैं या नहीं, आप सुबह उठकर एक्सरसाइज करते हैं या नहीं, रात को कब सोते हैं, सुबह कब उठते हैं, नींद अच्छे से पूरी हो रही है या नहीं, ये सारी ही चीज़ें बहुत मायने रखती है। नसों में ब्लड का सर्कुलेशन प्रॉपर है या नहीं है, ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपके घर में या घर के किसी भी सदस्य को नसों के कमजोरी के चलते चलने में, उठने बैठने में दर्द रहता है, मसल्स में ऐठन की दिक्कत रहती है, शरीर के किसी भी नस में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम हो गई है, खिंचाव की प्रॉब्लम रहती है, तो आपको सावधान हो जाने की जरूरत है। आपको लाइफस्टाइल में बदलाव करने की आवश्यकता है, अपने डाइट में बदलाव करने की आवश्यकता है। तो आपको क्या-क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहली बात समझिए कि नसों में कोई भी समस्या हो, उसके पीछे सबसे बड़ा वजह होता है शरीर में प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन का ना होना। जी हाँ, अगर ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर रहेगा तो नसों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहले आपको उन चीज़ों को डाइट में शामिल करना चाहिए जिससे आपका ब्लड फ्लो अच्छा हो, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो। तो डाइट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको प्याज का सेवन करना चाहिए, वो भी कच्चा प्याज खाना चाहिए। इसमें ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो नसों में खून के प्रवाह को सही रखते हैं। इसके अलावा टमाटर खाइए, टमाटर खाने से भी ब्लड सर्कुलेशन सही रहता है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के अनुसार टमाटर में ऐसे तत्व होते हैं जो धमनियों के संकुचन की समस्या को दूर करते हैं और ब्लड सर्कुलेशन को सही रखते हैं। इसलिए आपको टमाटर को डाइट में शामिल करना चाहिए और वो भी कच्चा टमाटर खाना चाहिए। इसके अलावा लहसुन को डाइट में शामिल कीजिए। लहसुन ब्लड सर्कुलेशन को सही रखने के लिए सबसे अच्छा माना गया है। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है उन्हें कच्चा लहसुन रोज खाली पेट खाना चाहिए। इसके अलावा सब्जियों में मसाले के रूप में इसका प्रयोग करना चाहिए। अगर रोज सुबह एक या दो कली लहसुन कच्चा खाकर पानी पी लें तो एक दो महीने में ही इसके कई तरह के फायदे नजर आने लगते हैं। ये ब्लड सर्कुलेशन को ठीक कर दिल की बीमारियों से बचाव करता है। इसके अलावा आप अनार खाइए। अनार भी एक ऐसा फल है जो हर तरह से फायदेमंद है। इससे खून तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ यह ब्लड सर्कुलेशन को भी प्रॉपर बनाए रखता है। इसमें पॉलीफिनॉल्स और नाइट्रेट पाया जाता है जो मांसपेशियों के टिश्यूज को हेल्दी रखता है। अनार खाने से आपको इसके अलावा भी बहुत से फायदे होंगे। नसों में कमजोरी है तो अनार का सेवन जरूर करना चाहिए।
इसके साथ ही दोस्तों, एक्सरसाइज करना सबसे बेहतरीन और आसान तरीका है ब्लड सर्कुलेशन में सुधार लाने का। या फिर आप वॉकिंग करके, साइकिलिंग करके या डांस करके, स्विमिंग करके आप ब्लड सर्कुलेशन को बेटर कर सकते हो। इसके साथ ही योगा प्राणायाम कीजिए। प्राणायाम में कपालभाति प्राणायाम और अनुलोम विलोम प्राणायाम बहुत ही इफेक्टिव होते हैं। इसको करने से शरीर में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगी। चलिए अब जानते हैं कि ऐसा क्या खाना है जिससे नसों की ब्लॉकेज दूर होगी। तो आप इस गर्मी के मौसम में पेठे का जूस पीजिए, ये बहुत ही अच्छा होता है नसों के ब्लॉकेज को खोलने के लिए। इसमें अल्कलाइन होता है जो खून को साफ करने में हेल्प करता है, शरीर में जितनी भी गंदगी है उसको बाहर निकालने में मदद करता है। तो इसका सेवन आपको सुबह सुबह खाली पेट करना है। आपको नसों से संबंधित कोई भी समस्या हो, नसों में कमजोरी आ गई हो, ब्लॉकेज हो, नसों में दर्द हो, साइटिका की प्रॉब्लम हो गई हो या फिर वेरिकोज वेंस की समस्या हो गई हो, तो आप पेठे का जूस जरूर पीजिए और इस पूरे गर्मी के मौसम में पीजिए। इसके अलावा पेठे का जूस पीने से आपका डायबिटीज़ लेवल कंट्रोल में रहेगा, बीपी कंट्रोल में रहेगा, आपका दिल स्वस्थ रहेगा, किडनी आपकी डिटॉक्स हो जाएगी, लीवर हेल्दी रहेगा और साथ ही साथ अगर शरीर में मोटापा बढ़ा हुआ है, एक्स्ट्रा फैट बढ़ा हुआ है, तो बढ़ी हुई चर्बी को भी कम करने में पेठे का जूस बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा दूसरी चीज जो है नसों के ब्लॉकेज को खोलने में मदद करेगा वो है हल्दी। जी हाँ, हल्दी का सेवन आप किसी भी रूप में कर सकते हैं। आप हल्दी दूध पी सकते हैं, हल्दी पानी पी सकते हैं या फिर हल्दी को सब्जियों में डालकर उपयोग कर सकते हैं। लेकिन हल्दी का आप पूरा फायदा लेना चाहते हैं तो आप हल्दी पानी पीजिए या फिर हल्दी दूध का सेवन कीजिए। तो रात को सोने से पहले आप एक गिलास दूध में आधी छोटी चम्मच हल्दी मिला लीजिए और मिठास के लिए मिश्री मिला लीजिए और सोने से पहले पी लीजिए। अगर आप दूध नहीं पीना चाहते हैं तो सुबह सुबह खाली पेट, है ना, जब भी आप उठे सुबह उठकर एक गिलास गुनगुने पानी में एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए और इसे पी लीजिए। इससे आपका शरीर शुद्ध हो जाएगा, खून साफ होगा, ब्लड सर्कुलेशन बेटर होगा और नसों में जो ब्लॉकेज है, ये ब्लॉकेज खुलने में भी आपको मदद मिलेगी। अब साथ ही दोस्तों, अब मैं जो आपको बताने वाला हूं, इसका सेवन करने से आपके नसों की कमजोरी, जोड़ों में दर्द, मांसपेशियों में अकड़न की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। और वो चीज़ है दोस्तों मेथी का दाना। इसे फेनुग्रीक सीड्स भी कहते हैं। आप शायद मेथी के दाने का उपयोग कर भी चुके होंगे, लेकिन मेथी के दाने के आयुर्वेदिक फायदे आप चाहते हैं कि शरीर में फायदा दिखे तो लगातार आपको 60 दिनों तक इसे उपयोग में लाना होगा, है ना। ऐसा नहीं कि आपने दो दिन लिया फिर चार दिन छोड़ दिया, तो इस तरह से इसका फायदा नहीं मिलेगा। तो इसके पूरे फायदे के लिए आपको क्या करना है, एक टीस्पून आपको मेथी लेने हैं और इसे एक गिलास साफ पानी में भिगो कर रात भर के लिए छोड़ देना है और सुबह छान कर पानी अलग कर लेना है और बासी मुंह पानी को पी लेना है। आप चाहें तो इसमें चुटकी भर हल्दी मिलाकर भी पी सकते हैं और जो मेथी बचा हुआ है आप फ्रेश होने के बाद चबा चबा कर खा लीजिए। अगर मेथी चबाते हुए नहीं जमता हो तो इसका पेस्ट बना लीजिए, एक चम्मच शहद के साथ खा लीजिए। इससे मेथी के आपको पूरे फायदे मिलेंगे।
मेथी दोस्तों वात और कफ को संतुलित करता है। अगर आपका शुगर लेवल बढ़ा हुआ है, हाई बीपी की प्रॉब्लम हो गई है, या फिर वात से रिलेटेड कोई समस्या है, जोड़ों में घुटनों में दर्द है, साइटिका की प्रॉब्लम हो गई है, वेरिकोज वेंस की प्रॉब्लम हो गई है, नसों में ब्लॉकेज हो गया है या नसों में दर्द की समस्या रहती हो, तो आपको ज़रूर मेथी का सेवन करना चाहिए और लगातार साठ दिनों तक करना चाहिए। इसे लेने से आपको कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, इस गर्मी के मौसम में आपको मेथी को भिगोकर ही सेवन करना है। मेथी को भिगोकर सेवन करने से मेथी के फायदे और भी कई गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन इन सब के अलावा आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, अगर आप डेली रूटीन में योगा एक्सरसाइज नहीं करते हैं, प्राणायाम नहीं कर रहे हैं, सुबह वॉक में नहीं जा रहे हैं, सोने जागने का सही समय फिक्स नहीं है, तो इन चीज़ों को खाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो विशेष ध्यान रखिएगा, फिजिकल एक्टिविटी जरूर रखिएगा, अपने लाइफस्टाइल में सुधार लाइए, खान पान में सुधार लाइए, आपको शत प्रतिशत फायदा मिलेगा। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो जानकारी कैसे लेगी आप हमें कमेंट्स कर बताइएगा, और आप इस वीडियो को किस जगह से, किस गांव से, किस शहर से देख रहे हैं ये भी कमेंट्स में लिख लीजिएगा, हमें जानकर बड़ी खुशी होती है। तो कल एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ मिलता हूं। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और हमेशा स्वस्थ रहिए।